जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Unique Gyan में। आज हम BA 1st Semester geography का चैप्टर 9 देखेंगे, जिसमें हम पढ़ेंगे ज्वालामुखी के बारे में। इसके पहले के जो 8 चैप्टर्स हैं हमने आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया है, साथ ही साथ हमने नोट्स भी प्राप्त कराया है TELEGRAM चैनल पर। अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो हमारा प्लेलिस्ट देख लीजिए, आप चैनल पर विजिट कीजिए, आपको मिल जाएगा BA 1st Semester geography classes, जहां पर सिलेबस के साथ-साथ सभी चैप्टर्स आपको वहां पर उपलब्ध हो जाएंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आपका सिलेबस जो है यहां पर पूर्णतः कंप्लीट कराया जाएगा। तो चलिए देखते हैं हम ज्वालामुखी के बारे में, और PDF नोट्स प्राप्त करने के लिए हमारे TELEGRAM चैनल को ज्वाइन कीजिए, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ज्वालामुखी क्या होता है? ज्वालामुखी जो है वह पिघली हुई चट्टान मैग्मा का संकीर्ण ज्वालामुखी छिद्रों या दरारों के माध्यम से पृथ्वी की सतह पर या उसकी ओर बढ़ना ज्वालामुखी के रूप में माना जाता है। जो पिघली हुई चट्टानें होती हैं ज्वालामुखी छिद्रों के माध्यम से जब पृथ्वी की सतह पर आ जाती हैं, नीचे से ऊपर आने लगती हैं, वो पृथ्वी की सतह की ओर बढ़ने लगती हैं, वही ज्वालामुखी के रूप में जाना जाता है। ज्वालामुखी तब बनता है जब पृथ्वी के आंतरिक भाग से पिघला हुआ मैग्मा छिद्रों और क्रस्ट में दरारों के माध्यम से भाप, गैसों जैसे hydrogen sulphide, sulphur dioxide, hydrogen chloride, hydrogen dioxide आदि और पायरोक्लास्टिक सामग्री जैसे कि राख, लावा के बादल के साथ फूटता है और हवा और वाष्प के माध्यम से ले जाए गए टुकड़ों के माध्यम से हमारी ज़मीनी सतह पर आकर गिरता है। जो हमारा एक प्रकार से ज्वालामुखी बनता कैसे है, वह जब आंतरिक भाग में, हमारी पृथ्वी के आंतरिक भाग में जो पिघला हुआ मैग्मा रहता है वह छिद्रों या क्रस्ट के माध्यम से, दरारों के माध्यम से जब ऊपर आता है तो ऊपर आता क्या है, भाप आते हैं, गैस आते हैं। गैस में कैसे hydrogen sulphide gas, hydrogen dioxide, hydrogen chloride, carbon dioxide आदि गैसें जो आती हैं, साथ ही साथ राख, लावा, ये सभी पदार्थ आते हैं। इस प्रकार से ज्वालामुखी बनता है। आगे देखेंगे, ज्वालामुखी लावा की रासायनिक संरचना और चिपचिपाहट के आधार पर कई अलग आधार आकार धारण कर सकता है। हम ज्वालामुखी के प्रकार की बात करें, हमने ज्वालामुखी को अच्छे से समझ लिया। ज्वालामुखी होता क्या है? ज्वालामुखी हमारा जो आंतरिक भाग से जब चट्टानें पिघलती हैं तो मैग्मा के रूप में हमारे पृथ्वी के जो क्रस्ट हैं या दरारें हैं उसके माध्यम से जब हमारी पृथ्वी की सतह पर जो आता है पार्ट, उसमें कुछ गैसें भी होती हैं, लावा या राख जो भी आते हैं वही ज्वालामुखी कहलाते हैं। तो हम, हम देखेंगे ज्वालामुखी के प्रकार, उनके विस्फोट की मूल बातें का वर्गीकरण सबसे पहले देखेंगे, उसके बाद हम ज्वालामुखी के प्र-, प्रकारों का यह वर्णन यहाँ पर कर रहे हैं। पहला है हमारा सक्रिय।
सक्रिय ज्वालामुखी वह है जो हाल ही में फूटा है या फिर से फूटने के कगार पर है। अर्थात जो चीज़ एक्टिव का मतलब आप समझ रहे होंगे, जो सक्रिय होते हैं, अर्थात या तो अभी कुछ हाल ही में वह उनमें कोई एक्टिविटी हुई रहती है, अर्थात हाल ही में अगर वह फूटा है तो भी वह सक्रिय ज्वालामुखी है, या फिर फूटने के कगार पर है तो वह भी सक्रिय ज्वालामुखी है। अगला हमारा है प्रसुप्त। प्रसुप्त ज्वालामुखी वह है जो लंबे समय से नहीं फूटा है लेकिन फिर भी भविष्य में ऐसा करने में सक्षम है। एक ऐसा ज्वालामुखी जो बहुत लंबे समय से नहीं फूटा है लेकिन आने वाले समय में वह फूट सकता है, वह फूटने में सक्षम है, तो वह प्रसुप्त ज्वालामुखी है। तीसरा हमारा है विलुप्त ज्वालामुखी। विलुप्त ज्वालामुखी वह है जो आखिरी बार हजारों साल पहले फूटा था, अब फूटने की संभावना नहीं है, अर्थात बहुत पहले वह फूटा हुआ ज्वालामुखी है और अब वह फूटने का उसमें कोई भी संभावना नहीं है, तो वह विलुप्त ज्वालामुखी कहलाता है। अगर हम आकार के आधार पर उसका वर्गीकरण करें ज्वालामुखी का, तो हमारा पहला है सिंडर कोन। सिंडर शंकु गोल या अंडाकार शंकु होते हैं जो छोटे लावा के टुकड़ों से बने होते हैं, जिन्हें एक ही वेंट से उड़ा दिया जाता है। सिंडर शंकु वेंट के चारों ओर स्कोरिया और पायरोक्लास्टिक के बड़े पैमाने पर छोटे टुकड़ों के जमा होने से यह बनते हैं। अधिकांश सिंडर शंकु जो होते हैं वह केवल एक बार फूटते हैं। जो सिंडर शंकु शेप के जो हमारे ज्वालामुखी होते हैं वह लगभग एक बार ही फूटते हैं। सिंडर शंकु बड़े ज्वालामुखियों पर साइड वेंट के रूप में या पृथक सिंडर वंक के रूप में उत्पन्न हो सकते हैं। आगे हम देखेंगे अगला हमारा है समग्र ज्वालामुखी। मिश्रित ज्वालामुखी खड़ी ढलान वाले ज्वालामुखी हैं जो ज्वालामुखी चट्टानों की परतों से बने होते हैं, जिनमें से अधिकांश उच्च चिपचिपाहट वाले लावा, राख और चट्टान के मलबे से बनते हैं। यह जो समग्र ज्वालामुखी होता है इसे खड़ी ढलान वाला ज्वालामुखी भी कहते हैं या फिर इसे मिश्रित ज्वालामुखी कहते हैं। इसमें क्या होता है कि यह चट्टान के मलबों से बना होता है, जिसमें राख लावा पाए जाते हैं, चिपचिपाहट वाले ये होते हैं। ये ज्वालामुखी विशाल शंक्वाकार पर्वत हैं जो वैकल्पिक पर्वतों परतों में लावा प्रवाह और अन्य इजेक्टा से बने होते हैं, इसलिए इन्हें स्ट्रेटा नाम दिया जाता है। यह जो चैप्टर आपको यहाँ पर पढ़ाया जा रहा है इसका सेम टू सेम आपको PDF नोट्स जो है हमारे TELEGRAM चैनल पर मिल जाएगा, जिससे आप रिवीजन भी कर सकते हैं या फिर अगर आप अपना नोट्स बनाना चाहते हैं तो भी उस नोट्स से बना सकते हैं, बहुत अच्छे से आपका रिवीजन हो जाएगा। आगे हम देखेंगे सिंडर राख और लावा मिश्रित ज्वालामुखी बनाते हैं। राख और राख का ढेर, सिंडर राख और लावा मिश्रित ज्वालामुखी यह बनाते हैं। सिंडर और राख एक दूसरे के ऊपर जमा हो जाते हैं, लावा राख के ऊपर बहता है, ठंडा होता है और कठोर हो जाता है, यह चक्र चलता रहता है। आगे देखेंगे अगला हमारा कौन सा है, अगला है हमारा कवच ज्वालामुखी।
कवच ज्वालामुखी क्या होता है? ढाल वाले ज्वालामुखियों में बेसाल्टिक लावा प्रवाह निर्मित लंबी क्रमिक ढलानें होती हैं और बीच में एक कटीले और या ढाल की तरह बनी होती है। जो कवच ज्वालामुखी होती है वह एक कटोरे के भांति बनी होती है। यह कम चिपचिपापन वाले लावा के विस्फोट से उत्पन्न होते हैं जो वेंट से लंबी दूरी तय करते हैं। ये आमतौर पर बड़े पैमाने पर नहीं फूटता है। सील्ड ज्वालामुखी महाद्वीपीय सेंटिक की तुलना में समुद्री क्षेत्रों में अधिक प्रचलित है क्योंकि कम चिपचिपाहट वाले मैग्मा में अक्सर सिलिका जो है वह कम पाया जाता है। जो अधिक चिपचिपाहट वाले होते हैं उसमें सिलिका पाया जाता है। सील्ड शंकु पूरे हवाईयन ज्वालामुखी प्रणाली में पाए जाते हैं और वे आइसलैंड में भी अक्सर पाए जाते हैं। अगला हमारा है लावा डोम्स। लावा डोम्स जो ज्वालामुखी है, लावा गुंबद तब उभरते हैं जब फूटने वाला लावा प्रवाहित होने के लिए बहुत गाढ़ा हो जाता है और ज्वालामुखी के वेंट के पास ढेर हो जाता है, जिससे खड़ी किनारे वाला टीला बन जाता है। इनसे अत्यधिक चिपचिपे लावा का धीमा विस्फोट होता है। वे कभी-कभी पहले के ज्वालामुखी विस्फोट के क्रेटर के भीतर पाए जाते हैं। वे एक समग्र ज्वालामुखी की तरह हिंसक और विस्फोटक तरीके से फूट सकते हैं। हालांकि लावा शायद ही कभी फूटने वाले वेंट से बहुत दूर बहता है। अगर हम ज्वालामुखी परिदृश्य की बात करें, एक प्रकार से ज्वालामुखी भू आकृतियां पृथ्वी की सतह के अंदर या बाहर लावा के जमने से बनती हैं। ज्वालामुखी जो भू आकृतियां होती हैं वह पृथ्वी के सतह के अंदर या बाहर लावा जो है वह जब जम जाता है तब बनता है। जब लावा पृथ्वी की सतह तक पहुंचने में असमर्थ होता है तो यह दरारों में प्रवेश करता है और जहां यह दरारों के आकार और पृथ्वी की सतह के सापेक्ष उसके स्थान के आधार पर विभिन्न प्रकार की घुसपैठ वाली भू आकृतियां बनाता है। जब वह पृथ्वी की सतह पर पहुंचने में असमर्थ होता है तो ऐसा बनाता है, वह दरारों में आकर शेप ले लेता है। प्रमुख घुसपैठ रूपों में बाथोलिथ, लैकोपिथ, लोपोलिथ और फैकोलिथ, सिल्स और डाइक्स शामिल होते हैं। आगे देखेंगे हम मुखी अचानक होने वाली हलचलों के दो उदाहरण हैं जो कम समय में महत्वपूर्ण विकृति उत्पन्न करते हैं। पृथ्वी की चट्टानों से गुजरने वाली भूकंपीय तरंगों द्वारा उत्पन्न जमीन के किसी भी अचानक हिलने को भूकंप कहा जाता है, जबकि ज्वालामुखी जो है वह पृथ्वी की परत में एक दरार है जो लावा, ज्वालामुखी राख और गैसों को बाहर निकलने की अनुमति देती है। विघटित गैसों के साथ तरल मैग्मा ज्वालामुखी के नीचे पृथ्वी की पपड़ी में दरारों से ऊपर उठता है। भूकंप क्या होता है? जब अचानक से हलचल होता है जो कम समय में बहुत एक प्रकार से क्षति पहुंचा देता है। पृथ्वी की चट्टानों से गुजरने वाली भूकंपीय तरंगों द्वारा उत्पन्न जमीन की किसी भी अचानक हिलने का भूकंप कहा जाता है। जैसे कि जो तरंगें जाती हैं और ज़मीन को हिला देती हैं वह भूकंप का लाती हैं। भूकंप के बारे में इसके पहले हमने चैप्टर्स आपको बहुत अच्छे तरीके से चैप्टर एट समझाया है, अगर आपने नहीं देखा तो वहाँ से आप देख सकते हैं। और ये आपका चैप्टर जो था ज्वालामुखी यहाँ पर समाप्त होता है। आप वीडियो लेक्चर्स देखते हैं, कमेंट करते हैं, सर प्लीज़ नेक्स्ट चैप्टर बता दीजिए, कमेंट करते हैं लेकिन लाइक नहीं करते हैं। आप लाइक कर दिए करिए चैनल, जिससे हमको भी एक प्रकार से मोटिवेशन मिलता है। इसी प्रकार आपके नेक्स्ट चैप्टर आते रहेंगे। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों के पास शेयर कीजिए। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।